Hello students, exercise 1.1 का question no.4 State whether the following sentences are true or false Give reason for your answer करें कि बताईए कि जो नीचे sentence दिये गए हैं ये true है या false है अगर आप true बताते हैं या false बताते हैं तो उसके reason का reason को भी justify करना है कि क्यों ये जो true है या false है आई ये देखते हैं Question no.1 फर्स्ट है Even natural number is a whole number करें कि Even natural number is a whole number करें कि सभी natural number whole number होती है करें कि सभी जो भी natural number है वह एक whole number भी होती है आप देखिए जो हम आपको जब पढ़ाए गए थे तो natural number को denote कि जाता है one two three four five six इसर सरे के infinity तक और जो whole number होता है उसको जिरो one two three four five आप देखिए यह natural number है और यह whole number है तो whole number में सारे natural number आते हैं तो इसके मतलब कि यह जो फर्ष्ट है वह true है आप यहां true लिखिए यह true है क्योंकि सभी natural number whole number भी होते हैं यह जो natural number है वह whole number भी है तो फर्ष्ट जो है true है second देखिए every integer यह whole number करें कि सभी integer whole number होते हैं की उसके जानते हैं यहां से integer जो है यह देखो 0 होता है इथर प्लस one होता है इदर two होता है इदर प्लस three इदर प्लस प्लस four और इधर सभी किसंऊं मैंनस नंश deles स्य होता है अब देखिए integers में – νِ Julian नमबर भी आते हैं positive भी आते हैं और zero भी आते है आप देखिए कह रहा है कि सारे सभी integers whole number भी होते हैं देखिए यही नहूल नमबर है क्या ए सब हैं इसमें whole number में –1, –2, –1 है नहीं यह जो whole number होते हैं यह negative नहीं होते हैं जबकि integer जो होती है और negative ही होती है तो इसका मतलब कि यह जो है यह sentence false है क्योंकि सभी integer whole number नहीं होती है क्योंकि 3 integer है लेकिन whole number नहीं है इसी तरह से आपको justify के नहीं रीजन है कि minus 3 is a integer but not a whole number minus 3 integer है लेकिन whole number नहीं है minus 2 integer है लेकिन whole number नहीं है minus 1 integer है लेकिन whole number नहीं है तो यह false है question number 3 है every rational number is a whole number करके सभी rational number whole number होती है यह देखिए 3 upon 5, 2 upon 5, 1 upon 3 यह rational number है लेकिन whole number नहीं है क्योंकि whole number fraction में नहीं होता इदर देखिए यह 3 upon 5, 2 upon 5, 1 upon 3 यह rational number नहीं है लेकिन whole number नहीं है तो सभी rational number whole number नहीं होती है इसलिए यह भी false है तो इस्टुडेंट्स उमेद है कि आपको समझ में आया होगा अगर वास्तों में अगर दिल से अगर समझ में आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाएगा तो चैनल को सब्सक्राइब करिए लाइक करिए वीडियो को सेयर करिए फिर अगले एक्सरसाइज में आपसे मिलते है तो तकलिए बाए बाए जैहिन जै भारत